हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग। आज मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूँ जैसे कि हमारा डोमेन और वेबसाइट हमें कैसे बनाना है। तो दोस्तों जितने भी C S C V L E हैं, जो कॉमन सर्विस सेंटर संचालक हैं, जो चला रहे हैं, उन्हें अगर अपना खुद का वेबसाइट बनाना हो हमारे शॉप रिलेटेड कि आप क्या-क्या सर्विस प्रोवाइड करते हो, तो दोस्तों आप लोगों ने ऑलरेडी बहुत सारे डोमेन्स लिए हुए हैं। जैसे कि डोमेन्स लेने के बहुत सारे वेबसाइट हैं, कोई क्रेजी डोमेन से लेता है तो कोई गो डैडी से लेता है, और जितने भी हम सी एस सी दोस्त हैं सारे लोग हम लोग Diginame से लेते हैं। तो Diginame में हमें क्या फ़ायदा मिलता है कि बहुत ही सस्ते दामों में हमें डोमेन मिल जाता है। तो जिन अ, लोगों को अगर डोमेन चाहिए, कभी भी लेना हो तो ज़रूर बताएँ हमें। अ, आप लोग जो सी एस सी वैली हैं वो तो खुद अपना लॉगिन करके आप डोमेन यहाँ से Diginame से खरीद सकते हैं। तो दोस्तों हमें सबसे पहले जानना है कि जिन लोगों ने अभी डोमेन लिया हुआ है और डोमेन लेने के बाद उन्हें अगर खुद का अपना वेबसाइट बनाना है तो वो थीम कहाँ से लें, कैसे करें। आप सबसे बेहतरीन आपको मैं ऑप्शन दिखाऊंगा कैसे हम स्टार्ट से करेंगे। तो सबसे पहले हम जाएंगे आपका जो डीजी ने, Diginame का जिसमें आप आ चुके हैं, इसमें लॉगिन करिए। फॉर एग्जांपल दोस्तों मैंने मेरा लॉगिन किया हुआ है, मुझे मेरा वेबसाइट डोमेन है Manish enterprises online dot in. तो इसमें सबसे पहले क्या करना होगा दोस्तों कि आपको सबसे पहले इसमें मैनेज डीएनएस करना होगा। इससे क्या फ़ायदा होगा कि आपका डोमेन जो है कौन से होस्टिंग पे पॉइंट करेगा वो यहाँ पे आपको पता चलेगा दोस्तों। तो फॉर एग्जांपल यहाँ पे आपको डोमेन सिलेक्ट करना है, यहाँ पे, और यहाँ पे देगा कि आपका जो एग्जिस्टिंग कंपनी है उसका डोमेन यहाँ पे दिखाएगा आप पे, और जो अ, हमें डालना है, अगर हमें नेम अपडेट नेम सर्वर करना है तो हम यहाँ पे करेंगे क्लिक। यहाँ पे अपडेट नेम सर्वर पे करना है, आर यू श्योर, एंड यहाँ पे हमें नेम सर्वर डालना है जो होस्टिंग का होता है। तो होस्टिंग क्या होता है दोस्तों, तो जैसे कि मैं बताना चाहूँगा होस्टिंगर भी एक होस्टिंग है। होस्टिंगर बहुत ही बेहतरीन और अच्छा होस्टिंग है, मैं इसे बहुत सालों से यूज़ कर रहा हूँ। तो जैसे कि मैं दिखाऊंगा कि मैंने ऑलरेडी यहाँ पे अपना ये साइट ऐड किया हुआ है। अगर आपको कैसे ऐड करना है तो वो मैं दिखाऊंगा। सबसे पहले तो आप वेबसाइट पे जाओगे, वेबसाइट पे आने के बाद आपको करना है क्रिएट अ वेबसाइट। यहाँ पे आओगे आप, यहाँ पे लिखोगे क्रिएट अ न्यू वेबसाइट, यहाँ पे सिलेक्ट करोगे। सिलेक्ट करने के बाद हमें यहाँ पे देख सकते हैं कि wordpress website करना है। तो wordpress website हम कैसे करेंगे वो भी दिखाऊंगा मैं। तो अगर दोस्तों ये मैनुअल मेथड ना लेकर के, मीन्स होस्टिंग के थ्रू ना करके हम डायरेक्टली कैसे अपलोड करेंगे वर्डप्रेस को, वो मैं आपको प्रोसेस दिखाना चाहूँगा। अगर आप चाहते हैं तो यहाँ से भी आप डायरेक्टली सिलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे जैसे मैंने सिलेक्ट किया, सिलेक्ट करने के बाद आप देख रहे हैं कैसे इसमें बताया जाएगा कि कैसे क्या हो रहा है। आपको इसे कट करना है। सिलेक्ट किया मैंने, सिलेक्ट करने के बाद आप देख रहे हैं यहाँ पे एडमिनिस्ट्रेटर का ईमेल आईडी दिया हुआ है एंड एडमिनिस्ट्रेटर का पासवर्ड।
ठीक है, तो एडमिनिस्ट्रेटर का जो पासवर्ड होगा वो हम यहाँ पे डाल देंगे। यहाँ पे आप देख सकते हो, कंटिन्यू हम करेंगे। यहाँ पे हमें नॉर्मली कुछ प्लगइन्स ऐड करने हैं तो we will not add now, directly हम कंटिन्यू करेंगे। कंटिन्यू करने के बाद दोस्तों आप देख रहे हो यहाँ पे थीम का ऑप्शन दिया हुआ है, तो आप नॉर्मली यहाँ से भी थीम ले सकते हैं। थीम लेने के बहुत सारे ऑप्शन, बट अभी I don't need any template मैंने लिख दिया। यहाँ पे मेरा एग्जिस्टिंग डोमेन है तो मैं डोमेन यहाँ पे सिलेक्ट किया। यहाँ पे डोमेन में नाम लिख रहा हूँ जैसे कि Manish enterprises online dot in, ऐसे मैंने लिखा और यहाँ पे मैं सिलेक्ट कर रहा हूँ। यहाँ पे जैसे कि दोस्तों मेरा ऑलरेडी होस्टेड लिखा हुआ है तो मेरे में ऑलरेडी ऐड हो चुका है। तो जैसे कि ये मैंने मनीष एंटरप्राइजेस का ऑलरेडी ऐड रखा हुआ है, तो मैं यहाँ पे दिखाऊंगा कैसे मैं नेविगेट करूँगा। आप इसी तरह से जाएंगे, वहाँ पे आपका जैसे डालोगे तो आपका ऐड हो जाएगा दोस्तों। फॉर एग्जांपल जैसे ही आपका ऐड हो जाता है तो आपको करना क्या है, यहाँ पे मैनेज करना है। मैनेज में आप जाते ही यहाँ पे देखेंगे कि आपका एक फाइल मैनेजर है और एक डेटाबेस है। तो फाइल मैनेजर पे आप सबसे पहले ओपन करोगे और एक डेटाबेस ओपन करोगे। फाइल मैनेजर में दोस्तों सबसे पहले हम देखेंगे कि किस तरीके से करते हैं। तो पहले हम डालेंगे वर्डप्रेस। तो वर्डप्रेस डालने के लिए आप सबसे इजी तरीका है, आप वर्डप्रेस ओ आर जी वाले वेबसाइट पे जाइए, यहाँ से आप ओरिजिनल वर्डप्रेस डाउनलोड कर लीजिए। कहीं भी आपको यहाँ वहाँ के साइट से लेना नहीं है। गेट वर्डप्रेस पे क्लिक करिए। बहुत ही बेहतरीन और इजी स्टेप है दोस्तों। मतलब आपको अगर वर्डप्रेस का वेबसाइट बनाना है चुटकियों में तो आप बना सकते हैं, बस आपको जो कस्टमाइज करना होगा उसी के लिए आपको टाइम जाएगा। और मैं आपको दिखा रहा हूँ कैसे एक एक प्रोसेस के थ्रू हम आगे बढ़ रहे हैं। यहाँ आप देख रहे हैं वर्डप्रेस मैंने ले लिया है और आप जाएंगे अभी यहाँ पे अपलोड करेंगे। तो यहाँ से आपको अपलोड करना है फाइल वर्डप्रेस। तो अभी दोस्तों अगर मैं खोलना चाहूँगा तो मेरा domain Manish enterprises online dot in, so this will, इसमें मुझे कैशे दिख रहे हैं। एक्चुअली uh, ये लॉगिन वाला आ रहा है, पहले कुछ और वेबसाइट इसमें थे तो उसी का कैशे डाला गया है। अगर आपको देखना ही है कि क्या है एग्जैक्टली तो आप यहाँ पे जाइए इनकॉग्निटो मोड में, यहाँ पे जाके डालेंगे तो आपको दिख जाएगा कि भाई अभी हमारे वेबसाइट में कुछ भी नहीं है। ठीक है दोस्तों, तो अभी हम देख रहे हैं कि हम वर्डप्रेस हम डाल रहे हैं, ये इंस्टॉल हो रहा है। जब तक ये वर्डप्रेस इंस्टॉल हो रहा है दोस्तों, मैं आपको बताऊंगा कि हम थीम कहाँ से लेंगे। सबसे बेहतरीन और फ्री वाला वेबसाइट है दोस्तों, आपको जहाँ पे जाना है मैं आपको दिखाऊंगा क्या करना है। आपको सबसे पहले टाइप करना है हमारा दुकान डॉट इन। तो हमारा दुकान डॉट इन जो वेबसाइट है दोस्तों, दुकान का H U M A R A हमारा D U K A A N dot I N, इस वेबसाइट पे आना है।
यहाँ पे आप देखो दोस्तों, इसका लोडिंग टाइम देखो आप किस तरह से फटाक से लोड हो गया। तो ये होस्टिंगर का जो है सर्वर के वजह से अच्छा खासा लोड होता है। दोस्तों यहाँ से आप कुछ शॉपिंग भी करना चाहें तो आप कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल जिन भाइयों को अगर कुछ लेना हो तो जैसे प्रिंटर, हमें एप्सन का प्रिंटर खरीदना हो एल एट ज़ीरो फाइव का, या फिर आपको केसरा का प्रिंटर लेना है तो मार्केट से थोड़ा आपको रिजनेबल रेट पे यहाँ पे मिल जाएगा और ट्रस्टेड है दोस्तों। तो मैं सबसे पहले अभी आपको बताऊंगा थीम के रिलेटेड। तो आप सबसे पहले जाओगे वेबसाइट पे आओगे, हमारा दुकान डॉट इन, यहाँ पे देख रहे हो आप WordPress themes and plugins, तो इस पे हम क्लिक करेंगे। यहाँ पे हम सबसे पहले दोस्तों थीम्स लेंगे, we don't have to take a plugin, so मैं थीम्स पे क्लिक कर रहा हूँ। यहाँ पे हमें जो फ्री वाले थीम्स हैं पहले वो उससे ट्राई करना चाहिए। और जिन भाइयों को लगता है कि हमें ई कॉमर्स वेबसाइट बनाना चाहिए, फॉर एग्जांपल जैसे कि ये हमारा दुकान डॉट इन बना हुआ है, इस तरीके का आपको वेबसाइट बनाना है, तो दोस्तों इसके लिए भी बहुत ही सस्ते दामों पर इसमें आपको थीम्स मिलेंगे। इतना सस्ता दाम, जहां आपका सात हज़ार आठ हज़ार थीम का प्राइस है, वहां पे यहाँ पे आपको सात सौ रुपया मिल रहा है। तो दोस्तों आप देख सकते हो कि इस तरीके के थीम जैसे ग्रॉसरीज हो गए, को किसी भाइयों को ग्रॉसरीज के थीम्स, मतलब उनका अगर किराना का स्टोर है, उन्हें ऑनलाइन सामान बेचना है, तो वो लोग भी अपना वेबसाइट इस तरीके से बना करके यहाँ पे ऑनलाइन बुकिंग्स ले सकते हैं। यहाँ पे आपको सिर्फ सिक्स नाइन्टी नाइन का पेमेंट करना होगा। देन फॉर एग्जाम्पल अभी हमें तो फ़िलहाल फ्री वाले पे जाना है, तो अभी हम फ्री थीम्स चेक कर रहे हैं कि हमारे लिए कोई वेबसाइट बनाना हो तो हम कैसे वाला ले सकते हैं और किस तरीके का बना सकते हैं। तो फॉर एग्जांपल दोस्तों यहाँ पे अभी मैं देखना चाहूँगा कि ये बिजनेस रिस्पॉन्सिव है, so we can take this one. यहाँ पे आप देख रहे हो ये ये वाला है, तो ये वाला मैं लेना चाहूँगा फॉक्सिन का। यहाँ पे आप ऐड कार्ट करेंगे, आपको जब तक आपको लाइव दे, इसका डेमो देखना है दोस्तों किस तरीका से दिखता है ये, तो आप इस पे जाइए, इसका थीम का यहाँ से जाकर के आप चेक कर सकते हो कि हाउ द थीम इज़ और उसका प्राइस एक्चुअल मार्केट में कितना है। तो जैसे इसका प्राइस काफ़ी ज़्यादा है, ये देखिए आपका वेबसाइट इस तरीके से आप बना सकते हो। सो, दोस्तों यहाँ पे आपको ऐड टू ऐड कार्ट करना है। कार्ट में ऑलरेडी हमारा ऐड हो चुका था। यहाँ पे चेकआउट पे जाएंगे हम। यहाँ पे एक्चुअली मेरे से दो बार क्लिक हो चुका है, तो मैं कार्ट में जाकर के पहले व्यू कार्ट कर रहा हूँ और हमें एक ही लेना है, क्वांटिटी शुड बी वन। यहाँ पे मैं अपडेट कार्ट कर रहा हूँ। जैसे कि दोस्तों ये फ्री है तो आप प्रोसीड टू चेकआउट करिए। यहाँ पे आपको अपना डिटेल्स भर देना है, जो भी आपका डिटेल्स है। फॉर एग्जांपल मैंने लिख दिया यहाँ पे मनीष, यहाँ पे झा, और यहाँ पे आपका कंपनी का नाम लिख रहा हूँ मैं, जैसे कि मनीष एंटरप्राइजेस के लिए चाहिए मुझे।
आपको आपका एड्रेस लिख दीजिए, जो भी आपका एड्रेस है वो यहाँ पे टाइप कर दीजिए आप। तो दोस्तों ये जो थीम आप ले रहे हो ना, this is a really premium theme, और ये थीम जो प्रीमियम है वो आपको फ्री ऑफ कॉस्ट में यहाँ पे मिल रहा है। और दोस्तों जो बाकी के प्रीमियम थीम्स हैं वो भी आपको जस्ट सस्ते से सस्ते दामों पे मिल रहा है। So you don't have to worry. आप यहाँ पे देख सकते हो कुछ एडिशनल इन्फॉर्मेशन आपको डालना है डालिए, अदरवाइज यहाँ से ओके करिए एंड प्लेस ऑर्डर। सो दोस्तों मैंने यहाँ पे ऑर्डर प्लेस कर दिया है, यहाँ से मेरा ऑर्डर डिटेल्स आ गया है ज़ीरो, और यहाँ से मैं डाउनलोड कर सकता हूँ। तो यहाँ पे देखिए मेरा ये डाउनलोड हो रहा है थीम। तब तक मैं मेरे वेबसाइट पे जाता हूँ जहाँ से हमने अपलोड किया था वर्डप्रेस। यहाँ देखिए वर्डप्रेस है। अब इसे हम सबसे पहले एक्सट्रैक्ट करेंगे। एक्सट्रैक्ट करने के लिए हम यहाँ पे थीम फोल्डर बनाएंगे, वेब, यहाँ पे मैंने लिख दिया वेबसाइट, और यहाँ पे इस थीम के अंदर मैं वेबसाइट फोल्डर के अंदर मेरा ये वर्डप्रेस का आ गया। अब दोस्तों मैंने पूरा वेबसाइट को कॉपी करके वो जो फोल्डर है मुझे बाहर लाना है। एक्चुअली वेबसाइट यहाँ पे कैसे है, public H T M L, public H T M L के अंदर वेबसाइट, वेबसाइट के अंदर वर्डप्रेस, इतना यू आर एल हमें नहीं डालना, हमें सिर्फ Manish enterprises online dot in किसी ने डाला तो डायरेक्टली हमारा वेबसाइट ओपन होना चाहिए। तो मैं करूँगा दोस्तों यहाँ से मूव, मूव करके जाऊँगा, यहाँ पे आप देख रहे हो वेबसाइट पे आया, वेबसाइट से और एक पीछे फोल्डर जाऊँगा पब्लिक एच टी एम एल, तो यहाँ पे हमें जा करके मूव करना है। तो ये सारे को मैंने मूव कर दिया। अब हमारा ये वेबसाइट खाली हो चुका है, वर्डप्रेस भी खाली हो चुका है, तो हम इसे कर देंगे डिलीट। यहाँ पे जैसे दोस्तों डिलीट हो गया, अब हमारा बचा है ये सबसे पहला स्टेप होता है हमें डेटाबेस कॉन्फ़िग करना। तो डेटाबेस कॉन्फ़िग करने के लिए हमें सबसे पहले इसको डब्ल्यू पी कॉन्फ़िग नाम से बनाना होगा। ये डब्ल्यू पी कॉन्फ़िग नाम से आपका फोल्डर बन गया, फाइल बन गया, इसे ओपन करेंगे। यहाँ पे दोस्तों आपको डेटाबेस का नाम डालना है, डेटाबेस का यूज़र नेम डालना है, यहाँ पे पासवर्ड डालना है। तो चलो मैं हम आपको मैं आपको दिखाता हूँ कैसे हम इसका यूजर्स बनाएंगे। सो दोस्तों यहाँ पे आपको डेटाबेस मिल रहा है, आप कैसे आए यहाँ पे मैं फिर से नेविगेट करने जा रहा हूँ। यहाँ पे आप गए, आपका होस्टिंग चूज़ किया, आपने मैनेज पे गए और यहाँ पे आपने चेक किया कि आपका डेटाबेस है। डेटाबेस में जाकर के आपने यहाँ डेटाबेस क्रिएट किया। तो यहाँ पे मनीष मैं डाल रहा हूँ डेटा, ठीक। आप इसी तरह से अपना कुछ भी यूज़र आईडी पासवर्ड बनाइए। ये डेटाबेस का यूज़र होगा, सेम ये पासवर्ड आपको एंटर करना है। इस तरीके से हम डेटाबेस का यूज़र पासवर्ड क्रिएट कर देंगे।
तो आप देख रहे हो दोस्तों यहाँ पे हमने मनीष यूज़र नाम से क्रिएट किया यूज़र नेम और डेटाबेस नेम। तो यहाँ से मैं ये कॉपी कर लेता हूँ और हमें डालना होगा यहाँ पे डेटाबेस नेम के जगह पे, जो हमने डब्ल्यू पी कॉन्फ़िग नाम का फोल्डर ओपन किया था वहाँ पे मैं डेटाबेस डाल रहा हूँ। और मुझे डेटाबेस का यूज़र नेम जो है वो यूज़र को डालना है, यूज़र नेम हियर, और जो पासवर्ड दोस्तों हमने क्रिएट करते वक्त बनाया था वो पासवर्ड हमें डालना है। तो फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे डाल रहा हूँ Manish at the rate one two three. अब सबसे पहले दोस्तों हमें क्या करना होगा, हमें चेक करना होगा कि हमारा वेबसाइट वर्क हो रहा है कि नहीं। तो सबसे पहले हम जाएंगे Manish enterprise dot online dot in पे। तो दोस्तों इनिशिएटिव मतलब हमारा डेटाबेस प्रॉपरली कनेक्ट हो चुका है और हमारा ये वेबसाइट का ओपन आ चुका है। तो सबसे पहले हम सेटअप करेंगे, यहाँ पे कंटिन्यू करिए। कंटिन्यू करने के बाद यहाँ पे आप अपना साइट टाइटल डाल दीजिए। फॉर एग्जांपल मैं डाल रहा हूँ Manish enterprises online, Manish enterprises, okay. यहाँ पे मैं यूज़र नेम डाल रहा हूँ, यहाँ पे मैं पासवर्ड बना रहा हूँ, आप कुछ भी डाल सकते हो। So I am just testing के लिए बना रहा हूँ। यहाँ पे आप अपना ईमेल आईडी डाल दीजिए, ठीक है। यहाँ पे सबसे पहले आपको डिस्करेज करके रखना होगा दोस्तों, ताकि आपका वेबसाइट इंडेक्स ना हो, क्योंकि आप अभी बना रहे हो, वर्किंग में हो और आपका इंडेक्सिंग हो जाए और लोग देखने लगे तो अच्छी बात नहीं होती दोस्तों। इसके लिए हम सबसे पहले ऐसे करेंगे, ये हमारा वेबसाइट रेडी हो गया। अब यहाँ पे आप आओगे, आ, आपको दोस्तों अभी लॉगिन कैसे करना है, तो ये देख रहे हो आप Manish enterprise online dot in slash W P dash log in dot P H P, ये आपको एंटर करना है। यहाँ पे आप आओगे, जैसे हमने पासवर्ड बनाया वो आपको पासवर्ड आईडी पासवर्ड बनाना है, आप लॉगिन करोगे यहाँ से। ये देखो दोस्तों आपका वेबसाइट इज रेडी। सो अगर मैं अभी ओपन करूँगा, अभी तक मेरे में इसमें कैशे डिलीट नहीं हुआ है, कुकीज़ इसका मैं डिलीट कर रहा हूँ एंड then uh, मैं लोड किया, still because the cache is there. आप किसी और ब्राउज़र पे ओपन कर लीजिए। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख रहे हो कि हम यहाँ पे न्यू सेशन ले करके आ, मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ कि कैसे हम वेबसाइट बनाते हैं दोस्तों। तो आपको इसी तरीके से आपका खुद का जो अपना शॉप का वेबसाइट है या किसी भी भाइयों को अपना वेबसाइट बनाना हो, जिन लोगों ने इतने सारे Diginame से हमने <clears throat> और Diginame से हमने वो लिया, डोमेन लिया और हमने कुछ भी बनाया नहीं है, तो आप यहाँ से बना सकते हो। तो दोस्तों इनिशियली अभी हमारा ये है, इसमें आप देख रहे हो कुछ भी नहीं दिख रहा, जस्ट मेरा ये दिख रहा है। तो अब मैं क्या करने वाला हूँ, मैं सबसे पहले जाऊँगा वेबसाइट पे।
और यहाँ से आ, मैं जो डो इसे कट कर देंगे हम हम जा रहे हैं डब्ल्यू पी कंटेंट और यहाँ पे जो थीम का ऑप्शन देख रहे हो आप, यहाँ थीम वाले में ऑप्शन में आया, यहाँ पे मैं अपलोड करूँगा। हमने जो आपको याद है हमारा दुकान डॉट इन से जा कर के हमने एक डोमेन लिया, यहाँ से ये, ये हमने ये थीम लिया, तो ये थीम हम यहाँ से डाउनलोड कर लेंगे। डाउनलोड करने के बाद हमें करना क्या होगा, यहाँ पे अपलोड करना होगा। तो दोस्तों यहाँ से हमने डाउनलोड तो कर लिया, अब हम इसे एक्सट्रैक्ट करेंगे। इधर जब भी इसमें hosting का ये है इशू कि जब भी, भी आपको फोल्डर बनाना ही पड़ेगा। सो, आप कभी भी करते हो तो आपको फोल्डर बना करके आपको करना पड़ेगा। Then यहाँ पे आप करोगे एक्सट्रैक्ट। ये बहुत ही बड़ा सीन हो जाता है दोस्तों कि इसमें फोल्डर बनाते जाओ फोल्डर बनाते जाओ, वो मुझे बिल्कुल पसंद नहीं आता, बट ठीक है। आप देख रहे हैं आप फॉक्सिन। अब ये क्या करूँगा मैं, इसे मूव करूँगा और थीम्स आप देख रहे हो W P files, W P H T M L, W P content, themes, उसके अंदर फॉक्सिन, फॉक्सिन के अंदर, तो यहाँ से मैं मूव करके बाहर आऊँगा और थीम्स में हमें डालना है। अब एक और फोल्डर फॉक्सिन दिख रहा है तो हम इससे भी बाहर आएंगे और ये थीम्स में हमारा चला जाएगा। रीनेम नहीं, रिप्लेस करेंगे हम, जो भी होगा उसके साथ रिप्लेस कर दिया। तो दोस्तों सबसे पहले तो हम बाहर वाला जो हमारा फोल्डर है उसको ही रीनेम कर देते हैं, क्योंकि थीम के अंदर ये फॉक्सिन नाम से तो आ गया बट अंदर में चला जा रहा है, तो इसे हम करेंगे एफ एफ एफ। तो अब देखिएगा आप किस तरीके से हम अंदर से इसे बाहर लाएंगे। फॉक्सिन से चाइल्ड, ये वाले को हमें लाना है बाहर, मूव, एफ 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 से मूव, यहाँ पे थीम्स के पास जाके मूव कर देंगे। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख रहे हो कि फॉक्सिन नाम का आ चुका है थीम। अब सबसे पहले आप फॉक्सिन आ गया तो हम क्या करेंगे, इसका चाइल्ड थीम दिया हुआ है तो चाइल्ड थीम भी हम ले लेंगे, तो इसको भी चाइल्ड थीम को भी हम एक्सट्रैक्ट करेंगे। दोस्तों आपको पता है चाइल्ड थीम हम क्यों यूज़ करते हैं, ताकि जो हमारा मेन थीम है उसे कुछ हार्म ना हो, हमें कुछ भी चेंजेस करने हैं तो हम उस चाइल्ड थीम के अंदर करते हैं, समझे। तो इसकी वजह से क्या होता है, आपका मेन थीम हार्म नहीं होता। तो अभी हम यहाँ पे चाइल्ड थीम भी डाल दिए। आपको अभी क्या करना होगा, सबसे पहले तो रिफ्रेश करके चेक करना होगा कि हमारा कैसे क्या वर्क कर रहा है या नहीं। तो सबसे पहले मैं जाऊंगा, रिफ्रेश करूंगा हमारे वेबसाइट को। आपको थीम्स चूज करने के लिए अपीयरेंस में जाना होगा, यहाँ से आप थीम्स पे क्लिक करिए।
यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों कि आपका थीम्स दोनों दिख रहा है। तो सबसे पहले मैं इसका पेरेंट वाला जो है उसे एक्टिवेट करूँगा। ये हमारा एक्टिवेट होता ही मुझे इतने सारे ऑप्शन दे देगी कि ये सब आप इंस्टॉल करिए। तो मैं बिगिन इंस्टॉल करूँगा। एक साथ सबको मैं बल्क इंस्टॉल कर दे रहा हूँ। हमें रुकना होगा तब तक जब तक वो इंस्टॉलेशन हो रहा है। सारा का सारा जितना भी ये ये प्लगइन्स जो आ रहे हैं ना दोस्तों, तो ये आ रहे हैं इनके बाय डिफ़ॉल्ट थीम के साथ। जैसे कि आपको पता है कि ये प्रीमियम थीम है, तो प्रीमियम थीम में ऑलरेडी काफ़ी पैसे लोग दे करके लेते हैं, बट आपको यहाँ पे फ्री में मिल रहा है। तो यहाँ पे इसके लिए आपके साथ में इतना सारे आ, ये सब भी मिल रहे हैं प्लगइन्स वगैरह जो इनके साथ एसोसिएटेड हैं। तो आप ये देख रहे हो दोस्तों, ये जो थीम है हमारा वू कॉमर्स रिलेटेड है। फॉर एग्जांपल आपको अगर ये अपना ई कॉमर्स वेबसाइट बनाना हो तो भी आप इस थीम के साथ यूज़ करके बना सकते हो। तो यहाँ से ये इंस्टॉल्स हो गए हैं। अब हम सबको करेंगे एक्टिवेट। तो एक साथ सबको कर दीजिए एक्टिवेट। अदरवाइज दोस्तों बेटर क्या रहता है ना, पता है आपको, एक एक करके आप एक्टिवेट करते जाइए, सारे आपके एक्टिवेट होते जाएंगे और आप देखते भी जाओगे। यहाँ पे देख रहे हैं आप सारे प्लगइन्स हमारे इंस्टॉल हो चुके हैं। दोस्तों अब सबसे पहले क्या करना होगा, आपको वेबसाइट चेक करना होगा कि कुछ फ़र्क पड़ा क्या। तो आप अपने वेबसाइट पे जा रहे हो, आप चेक कर रहे हो कि आपका वेबसाइट अभी कैसे दिख रहा है। तो मैं कहूँगा अभी भी वैसा ही दिख रहा होगा क्योंकि हमने कोई इंपोर्ट डेमो नहीं किया हुआ है। जस्ट आपका ये थीम का स्ट्रक्चर चेंज हो गया, कैसे मेनूज आएंगे, login, register, everything is gonna be like that. So अभी आप सबसे पहले इसे सेटअप करोगे। ये देख रहे हो वू कॉमर्स, वू कॉमर्स है जिसे हम ई कॉमर्स स्टोर बोलते हैं, उसके लिए सेटअप करना होता है, but for now we are not going to do anything. तो हम इसे डिसमिस कर रहे हैं और हम अभी इस पे वर्क नहीं कर रहे हैं। हम करेंगे अपने थीम को सेटअप। तो जो आपका ये है थीम, उस रिलेटेड सबसे पहले आपको demo import करके देखना होगा कि डेमो है कि नहीं है, and then we will proceed with that. तो दोस्तों सबसे पहले हम जाएंगे demo इंपोर्टर पे।
यहाँ से हम चेक कर रहे हैं कि main import demo, import demo content, okay. तो इस डेमो कंटेंट से दोस्तों क्या होगा कि पूरा का पूरा वेबसाइट आपका रेडी दिखेगा। आपको सिर्फ और सिर्फ उधर आपको एडिट करके आपको किस तरह से यूज़ करना है वो इम्पोर्टेंट है। तो आपको जहाँ पे जो डालना है आप खुद एडिट करके डाल सकते हो। तो दोस्तों ये सारा जो मेन प्रोसेस है, हमने डोमेन लिया, डोमेन कहाँ से आपने ऑलरेडी परचेस किया हुआ था वहाँ से आपने नेम सर्वर चेंज किया। नेम सर्वर चेंज करने के बाद आप यहाँ से hosting में गए, hosting से फिर आपने वेबसाइट सेटअप किया। वेबसाइट सेटअप करने के बाद आपने वर्डप्रेस इंस्टॉल किया, वर्डप्रेस को डाला, देन वहाँ से आपने डब्ल्यू पी कॉन्फ़िग नाम से फोल्डर बनाया, जो था फाइल बनाया, और उस फाइल्स के अंदर हमने अपना डेटाबेस को कॉन्फ़िगर किया। अब ये होने के बाद हमने क्या किया दोस्तों, हमने यहाँ पे डेमो भी इंपोर्ट कर दिए। अब यहाँ पे मैं कर रहा हूँ सेव चेंजेस। अब जो आपको वेबसाइट दिखेगा ना दोस्तों, तो इस तरीके से नहीं दिखेगा। आप देख रहे हो, मैं इसे करना चाहूँगा डुप्लीकेट, ताकि आप इसका डिफरेंस देख सको कि ये पहले का वेबसाइट है दोस्तों, जो हमारे पेज पे कुछ भी नहीं था, एंड अब देख रहे हो आप कि हमारे पेज पे कैसा आ गया है, राइट। तो दोस्तों ये मैंने बड़ा छोटा करके ऐसे ही चेक कर रहा था। सो, यहाँ पे आप देख सकते हो ये अबाउट में दिया है, आप यहाँ पे नेविगेशन बार कुछ नहीं देख रहे हो, राइट। तो दोस्तों ये नेविगेशन हिडन हो चुका होगा, हमें इसे अलर्ट करना है, कैसे करना है यहाँ पे देखिए आप। सबसे पहले आपको फॉर एग्जांपल इसमें कुछ चेंज करना है, आप अपना नाम रखिए, वेलकम टू मनीष एंटरप्राइजेस। अभी कैसे हमें इसे चेंज करना है मैं सब इसको दिखाता हूँ आपको। आप यहाँ पे आपके सर्विसेज बना दीजिए कि आपके पैन कार्ड सर्विस है, आधार कार्ड सर्विस है, जो भी आप करते हो वो बना दीजिए। आपके यहाँ पे फीडबैक्स डाल दीजिए, आप अपने बारे में यहाँ पे लिखिए, आपका contacts, and then this is here you can say आपका कॉपीराइट सेक्शन आप यहाँ से बदल सकते हो। तो दोस्तों मैं पहले तो सबसे पहले होम पेज पे लेके जाऊंगा, हम होम पेज पे हम क्या-क्या चेंजेस कर सकते हैं वो दिखाऊंगा। तो होम पेज पे हमारा होम पेज में होम वाला कौन सा है वो कैसे पता चलेगा, this is home one is. और दोस्तों आपको पता है सबसे पहले कि ये जो डब्ल्यू पी बेकरी बिल्डर होता है ना, it is a really premium theme, it's a plugin. ये आपको नॉर्मल एडिट करने से अच्छा ये बेस्ट गिरता है। सो, अगर आपको इस पे हैबिट हो गया या फिर आपको एलिमेंटर की आदत हो गई, that's a really premium theme and then you can like it's a premium plugin. और ये जो स्लाइडर रेवोल्यूशन 6 देख रहे हो दोस्तों, ये भी काफ़ी प्रीमियम है और इसका भी मार्केट में 78 से 90 डॉलर्स प्राइसिंग 56 डॉलर्स के आसपास पास जाता है। तो आप, आपको ये भी चाहिए, इसके साथ थीम के साथ फ्री ऑफ कॉस्ट में मिल रहा है। एक तो सबसे पहले आपको ये एडिटर मिल रहा है एंड देन दैट. अगर दोस्तों जैसे कि सबसे पहले हम आएंगे यहाँ पे अपना हेडिंग चेंज करेंगे, आपको करना क्या है, एडिट पे वेलकम टू, मैं बता रहा हूँ आपको, वैसे आप खुद का भी डाल सकते हैं।
आपने अपना डाल दिया है, यहाँ पे आप अपना डिस्क्रिप्शन लिख दीजिए, वी प्रोवाइड जो भी आपके services, PAN and Aadhaar service, overall whatever you want to write you can write. Okay, so save. यहाँ, यहाँ पे आप ये सेव करने के बाद आप, आपको चेक करना है कि आप कैसे देख रहा है। तो you can click here, you can just refresh, और यहाँ पे here we go, you can see at the top हमने चेंज किया है, and that's still not showing. हमने अपडेट किया कि नहीं किया? Hola, I think we have not done this update. Now updated the page. यहाँ से हम जाएंगे रिफ्रेश, यहाँ अब हो गया दोस्तों। तो अब आप देख रहे हो यहाँ पे अपना नाम आ गया और हम जो सर्विसेज प्रोवाइड करने वाले रहेंगे वो सारे सर्विस आप इधर कस्टमाइज करके डाल सकते हो। फॉर एग्जांपल आपको यहाँ पे जाना है, यहाँ पे क्लिक करना है, एडिट करना है और आपका सर्विस का नाम लिख देना है। तो बिना किसी टेक्निकल नॉलेज के दोस्तों आप इजीली वेबसाइट बना सकते हो। आपको सिर्फ इस तरह से, और, अ, मैं जैसे कि बताऊंगा आपको फुटर में आपको कैसे कॉन्फ़िगर करना है। तो आप ये, आप मेनूज नहीं दिख रहा था ना दोस्तों, तो सबसे पहले आपको हम दिखाएंगे कि मेनूज कहाँ से दिखते हैं। तो मेन मेनू यहाँ पे है, मेन मेनू में हम जाके सबसे पहले सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पे आप मेन मेनू को देख रहे हो अप्लाइड। यहाँ पे सबसे पहले मेन मेनू अप्लाइड हो चुका है। Then we will see whether it's showing और not. If it is not then, uh, I will show you how to. यहाँ पे तो अबाउट अस वाला, uh, मेनू कॉल है, आप यहाँ से जाके चेंज करोगे। यहाँ पे आप सबसे पहले देखोगे कि आपका मेनू कौन सा है। यहाँ से देख रहे हो दोस्तों ये फुटर है, ये कैसे फुटर बना है नहीं बना है, सारा फुटर का डिज़ाइन यहाँ पे आपको दिया हुआ है। तो ये जो फुटर्स के जो आपको थीम में, अ, चेंज करने हैं, फॉर एग्जांपल फुटर्स में आप देख रहे हो ये informations, main office and all, तो ये फुटर के इंफॉर्मेशन आप यहाँ से एडिट कर सकते हो। देख रहे हो दोस्तों, यहाँ से आपको एडिट करना है, आपका कंपनी का नाम, आपका नाम, ये सब डाल दीजिए, वहाँ पे आपका डिस्प्ले हो जाएगा। For example I can show you here sales at Manish enterprises online dot in, ऐसे मैंने लिख दिया, यहाँ पे मैंने अपडेट कर दिया। यहाँ से आप रिफ्रेश करोगे and then you will see your own जो आपका रहेगा वो आप यहाँ से देख सकते हो दोस्तों। और दोस्तों आपको कस्टमाइज़ करना है, कुछ भी चेंजेस करने हैं तो आप you can do from you know see here, हमें इसके अंदर एनालिटिक्स भी मिलते हैं, आपको गूगल से कनेक्ट करना होगा और यहाँ से आप देख सकते हो कि आपके एनालिटिक्स से आपको पता चलेगा आपके वेबसाइट पे कितने लोग आए हैं, कौन लोग यूज़ कर रहे हैं, कितने यूज़र्स हैं, all you can check from here. यहाँ पे मेगा मेनूज हैं दोस्तों, यहाँ पे मेनूज भी हैं, आपको यहाँ पे मेगा मेनूज ऐड करने होंगे। That's why there is not showing any, uh, profile over there, right? For example, if you want to check for, uh, कुछ नहीं दोस्तों, यहाँ तक तो हमने कर लिया। आपको अगर आपके फॉर्म्स पे जो इंक्वायरी आती है, कुछ फॉर्म फिलअप होता है तो आपको इसमें चेक करना है। और ऐसे इसी तरीके से आप पूरा थीम एडिट करेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हो कि अपीयरेंस नाम का आपको ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे आप जाइएगा कस्टमाइज में, कस्टमाइज में जा कर के आप यहाँ से सब कुछ चेंज कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल वेबसाइट का कलर को चेंज करना है, you can select from here, और देन बैकग्राउंड इमेज चेंज करना है, डालना है कुछ तो यहाँ से डाल सकते हैं। मेन्यूज मुझे ऐड करने हैं फॉर एग्जांपल, तो हम यहाँ से ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों मेन्यूज नेम यहाँ पे दिया हुआ है, एक्स्ट्राज मेन मेनू, तो आप मेन मेनू में देख रहे हैं। मेन मेनू में मैं जाऊँगा, मेन मेनू एक्स पब्लिश। अब आपने देखा था कि यहाँ पे मेन मेनू में कुछ था ही नहीं जब मैं मेनू का दिखा रहा था आपको। फॉर एग्जांपल हम गए थे यहाँ पे अपीयरेंस में, यहाँ से गए थे मेनू में, तो अभी मेनू में यहाँ पे कुछ है ही नहीं। तो अब हम सबसे पहले क्या डालेंगे, फॉर एग्जांपल आपको पेजेस ऐड करने हैं तो सबसे पहले मैं सर्विस प्लान, होम, देन मैं ब्लॉग्स, फैक्ट, ये सारे पेजेस ऐड टू मेनू करता हूँ। अब जैसे ये मैंने ऐड किया, सेव किया, अब दोस्तों आपको यहाँ पे मेनूज दिखेंगे। आप देख रहे हो यहाँ पे आपको ये मेनूज आ गए कि आपके जो मेनूज हैं यहाँ पे सर्विस, होम, अब जो आप बनाओगे वो सारे मेनूज यहाँ पे ही होंगे।
थैंक यू दोस्तों। आपको अगर कुछ भी डाउट रहे, कुछ भी आपको लगता है तो आप ज़रूर मुझे कमेंट्स में लिखें। और अगर आपको कुछ भी लेना हो आप ज़रूर इसी थीम से उठाएं। यहाँ पे आप देख सकते हो कि यहाँ पे जो हमारा दुकान है और यहाँ पे आपको फ्री ऑफ कॉस्ट और पेड थीम दोनों मिलेंगे। और कुछ भाइयों जिनको है पैन कार्ड या जो भी सारे आपको थीम्स यहाँ पे मिलते हैं। यहाँ पे आप वर्डप्रेस पे जाओगे, यहाँ पे थीम्स या फिर वेबसाइट टेम्पलेट कुछ भी आप सिलेक्ट करिए, यहाँ पे दोस्तों आपको मिलेगा। यहाँ पे आपको सारा टाइप का वेबसाइट्स मिलेंगे जो भी आपको चाहिए। ई कॉमर्स वाला भी देखिए कितना सस्ता, जो कि पाँच हज़ार वाले वेबसाइट का थीम का प्राइस है, that you will be getting in six forty nine. तो दोस्तों इस तरीके से आप यहाँ से थीम ले सकते हो और अपना खुद का ई कॉमर्स वेबसाइट बना सकते हो। जैसे दिस, ये जो आपको दिख रहा है ई कॉमर्स वेबसाइट, इस तरीके से आप ई कॉमर्स वेबसाइट बना सकते हो। थैंक यू दोस्तों। Do like this video. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारा youtube channel को लाइक करिए and then do subscribe for this so that जो भी आगे आने वाले वीडियोस हों सबसे पहले आप तक पहुँचे। धन्यवाद।